हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं doctor Kumar education clinic. I am post doctorate in clinical medicine and the metabolic medicine and I am carrying the 18 year experience as a physician. देखो, आ, सबसे बड़ी बात जो सेक्स के बारे में है, लोग लगातार परेशान हैं और लोगों की जो सेक्सुअल लाइफ है वो बर्बाद है और उसके पीछे कारण है आपका खान पान, आपकी डायबिटीज़। लोगों को आजकल डायबिटीज़ हो रही है, कुछ लोग प्री डायबिटिक हैं, कुछ डायबिटिक हैं, कुछ लोग ओबीज़ हैं, कुछ को फैटी लीवर है और बहुत सारे और भी कारण हैं। लेकिन लोग क्या कोशिश कर रहे हैं कि लोग एक्सरसाइज ना करनी पड़े, लाइफ स्टाइल ना इम्प्रूव करनी पड़े, फूड को ना इम्प्रूव करना पड़े और हमारा सेक्सुअल लाइफ ठीक रहे, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। आ, जो आपके हार्मोन्स हैं, टेस्टोस्टेरोन है या आपका थायराइड हार्मोन्स है या आपका जो इंसुलिन हार्मोन्स है, डायबिटीज़ से हो क्या रहा है कि ये तीनों जो हार्मोन्स हैं इनकी सेंसिटिविटी कम हो रही है, ये हार्मोन्स कम प्रभावी हो रहे हैं और जब आपके हार्मोन्स की सेंसिटिविटी कम होती है, वो कम प्रभावी होते हैं, तो आपका वेट बढ़ता है, आप ओबीज़ होते हैं, आपका फैटी लीवर होता है, आपका यूरिक एसिड बढ़ जाता है, आपका ब्लड गाढ़ा हो जाता है, आपका कोलेस्ट्रॉल ट्राइग्लिसराइड्स बढ़ जाता है और आपको थकान रहती है। और फिर आपका जो बॉडी का एब्जॉर्प्शन है, बॉडी का एब्जॉर्प्शन से मतलब है कि जो आप खाते पीते हैं वो आपके शरीर में नहीं लगता, आपको विटामिन मिनरल्स प्रॉपरली नहीं मिलते और उसका रिजल्ट होता है कि आप सेक्सुअली बहुत कमज़ोर हो जाते हैं और सेक्सुअल डिसफंक्शन को आप बिलोंग करते हैं। आ, इससे मेरा सीधा सा मतलब है कि आपको शारीरिक कमज़ोरी के साथ साथ मानसिक कमज़ोरी के साथ साथ आ, एक सेक्सुअल वीकनेस भी डेवलप होती है और आप दवाइयाँ लेते हैं हेयर एंड देयर, बहुत सारी चीज़ें ट्राई करते हैं, लेकिन आप ठीक नहीं हो पाते। क्योंकि ठीक आप इसलिए नहीं हो पाते क्योंकि बेसिक जो रूट कॉज है वो अभी भी आपके साथ जुड़ा हुआ है और आपने अपना बेसिक रूट कॉज यानी जो बेसिक लाइफ स्टाइल चेंज है वो नहीं किया है, बेसिक कारण को आपने नहीं समझा है, इसलिए आपके सारे प्रयास ख़राब हो जाते हैं और आपकी जो सेक्सुअल लाइफ है, आपके पास सेक्सुअल एनर्जी नहीं होती, स्टेमिना नहीं होता, आप सेक्स को प्रोलॉन्ग नहीं कर पाते और आप बहुत जल्दी फ्रेजाइल वे में बहुत जल्दी डिस्चार्ज हो जाते हैं, एक एनजाइटी, एक फियर महसूस करते हैं। तो आखिर आज हम इसको फिक्स करेंगे और आपको बताएंगे कि आप कैसे अपनी सेक्सुअल लाइफ को सस्टेन कर सकते हैं डायबिटीज़ होने के बावजूद भी, प्री डायबिटिक होने के बावजूद भी और, और जितनी भी समस्याएं उनके होने के बावजूद भी उनको ठीक किया जा सकता है और आप अपनी सेक्सुअल लाइफ को सस्टेन कर सकते हैं, नॉर्मलाइज कर सकते हैं, रेगुलेट कर सकते हैं। देखो, सबसे पहली बात है कि यदि आपको सेक्सुअल लाइफ अच्छी चाहिए, health अच्छी चाहिए, तो आपको अपने ब्लड शुगर को नॉर्मल रेंज में रखना होगा। ब्लड शुगर से मेरा मतलब है कि आपका खाली पेट, एम्प्टी स्टोमक जो ग्लूकोज़ है वो 70 टू 120 के बीच में होना चाहिए और खाना खाने के बाद यानी दो घंटे के बाद 120 टू 170 के बीच में होना चाहिए और आपका H H B A one C less than seven ही रहना चाहिए यदि आप डायबिटिक भी हैं तो भी। यदि आप प्री डायबिटिक हैं तो आप थोड़ा सा लाइफ स्टाइल मॉडिफाई करिए, फूड को चेंज करिए, एक्सरसाइज करिए, तो आप नॉर्मल स्टेज में आ जाएंगे और आपको कोई दवाई लेने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन यदि आपका ब्लड शुगर एक्सरसाइज से, लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन से नॉर्मल नहीं रहता है तो फिर आप दवाई भी ले सकते हैं, आपको दवाई भी लेनी चाहिए। उसके बाद आता है ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर का भी नॉर्मल रेंज में रहना बहुत ज़रूरी है। ब्लड प्रेशर आपका ऊपर वाला 120 से 140 के बीच और नीचे वाला 70 से 90 के बीच रहना चाहिए रेगुलरली ऑन एन एवरेज। दस बीस ऊपर नीचे it's okay, that's not a worried case, but लगातार हायर साइड यदि ब्लड प्रेशर रहता है तो आप उसको भी डील करिए। थायराइड बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन्स है आपकी बॉडी में। थायराइड सोडियम का जो सिक्रीशन है वो नॉर्मलाइज होना चाहिए क्योंकि ये एक मेटाबॉलिक हार्मोन्स है और ये दूसरे हार्मोन्स के साथ एसोसिएट करके मेटाबॉलिक फंक्शंस को रेगुलेट करता है। तो thyroid is a very important critical vital hormones, तो आपको हाइपोथायरॉयडिज्म नहीं होना चाहिए। यदि थायराइड का आपको प्रॉब्लम है तो फिर आप उसकी दवाई रेगुलरली लें अकॉर्डिंग योर फिजिशियन और दवाई कभी बंद ना करें। सोडियम एंड कैल्शियम का बॉडी के अंदर uh, होना, जिंक का नॉर्मल होना बहुत ज़रूरी है जो कि आपको वाइटलिटी देता है, स्ट्रेंथ देता है, आपको स्टेमिना देता है। उसके साथ साथ vitamin D, B twelve and the vitamin E, जिससे कि आपका स्पर्म प्रोडक्शन नॉर्मल रहे, आपका टेस्टोस्टेरोन नॉर्मल रहे, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। आप नॉर्मल स्लीप रखिए, सेवन आवर्स, स्ट्रेस को मैनेज करिए। यदि आप ओबीज़ हैं तो वेट घटाइए, फैटी लीवर है तो आप फैटी लीवर को नॉर्मल करिए। यदि ग्रेड फर्स्ट फैटी लीवर है तो लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन से, एक्सरसाइज से आप ठीक हो जाएंगे। यदि फैटी लीवर ग्रेड टू है तो आपको दवाई की सपोर्ट की ज़रूरत पड़ेगी, near about three months and then you will be fine. कोई भी नशा आपके स्पर्म काउंट को रिड्यूस करेगा, आपके टेस्टोस्टेरोन के लेवल को घटाएगा और आपके जो वाइटल्स हैं उनको एबनॉर्मल करेगा। तो किसी भी तरह के नशे से आप बचें। अच्छी क्वालिटी का प्रोटीन लें और कार्ब्स आप रिड्यूस करें और नॉर्मल एक एक्टिव फिजिकल लाइफ जिएं। और हार्मोन्स की सेंसिटिविटी, तीन हार्मोन्स बहुत क्रिटिकल रोल प्ले करते हैं इसमें, एक आपका थायराइड, दूसरा आपका इंसुलिन और तीसरा आपका टेस्टोस्टेरोन। तीनों हार्मोन्स को सेंसिटिविटी को रेगुलेट करने के लिए there is a two good exercise, one is aerobic and walking and the second is a meditation. तो आप ध्यान करें, और आप फंक्स मतलब आप बॉडी स्कैनिंग या फिर विजुअलाइजेशन वाला जो ध्यान है वो आप कर सकते हैं, जो कि आप खुद से कर सकते हैं, आपको किसी स्पेशलाइज्ड ट्रेनर की ज़रूरत नहीं है। दूसरा, रेगुलर बेसिस आप फ्रूट्स, एक फ्रूट्स खाएं डेली और green vegetables that will very helpful. और नॉर्मल आप अच्छे से प्रोटीन diet लें तो आप नॉर्मली आप अपनी डायबिटीज़ को भी कंट्रोल कर पाएंगे, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल कर पाएंगे, आप वेट को कंट्रोल कर पाएंगे, एनर्जी को सस्टेन कर पाएंगे और सेक्सुअल पावर को भी सस्टेन कर पाएंगे। So again I am repeating कि डायबिटीज़ को मैनेज करना, ब्लड शुगर को मैनेज रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे आपकी इम्यूनिटी पे फ़र्क पड़ता है, इससे आपकी नर्व्स कमज़ोर होती हैं, इससे आपकी कॉग्निटिव पावर यानी ब्रेन की शक्ति कम होती है और आपको बीमारियों का रिस्क बढ़ जाता है और ग्रेजुअली आप कमज़ोर होते हैं, आपको सेक्सुअल वीकनेस आती है। तो इन सब से बचने के लिए आपको डायबिटीज़ को मेंटेन करना होगा। डायबिटीज़ को, शुगर को मेंटेन करे बगैर आप अपनी सेक्सुअल पावर को सस्टेन नहीं कर सकते। Thank you very much and take care yourself.